Jabalpur division के अंतर्गत आने वाले कटनी बीना रेल सेक्शन पर प्री नॉन इंटरलॉकिंग किया जा रहा है। ये इंटरलॉकिंग कटनी से बीना तक बिछाई जा रही थर्ड रेल लाइन की है, जिसकी वजह से रेल प्रशासन ने भोपाल से बनकर चलने वाली तीन जोड़ी ट्रेनों और यहां से निकलने वाली नौ ट्रेनों के रूट डाइवर्ट कर दिए हैं। तो आगे वीडियो में जानेंगे सभी कैंसिल ट्रेनों के नाम और उन नौ ट्रेनों के नाम जिन्हें चार सितंबर तक बदले रास्ते से चलाया जाएगा। लेकिन दोस्तों, आपका सबसे ज़रूरी काम वो ये कि आप अपने चैनल रेलवे न्यूज़ को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, रेलवे के इस फैसले से कटनी, दमोह, सागर, खुरई, बीना, मंडी बामौरा, बासौदा, विदिशा की तरफ यात्रा करने वालों को खासी परेशानी होने वाली है। आप अगर एक सितंबर से इस रास्ते से निकलने वाली ट्रेनों से इन स्टेशनों पर जाना चाहते हैं तो आगे बताई जाने वाली तारीखों में ट्रैवलिंग करने से बचें, नहीं तो आपको बीना के बदले इटारसी से अपने डेस्टिनेशन की ओर पहुंचाया जाएगा। जो ट्रेनें कैंसिल की गई हैं उनमें double two one six one six two Bhopal Damoh Rajyarani superfast express जो दो से चार सितंबर तक दोनों स्टेशनों के बीच निरस्त रहेगी। इसी तरह double one two seven one seven two Bhopal Itarsi Vindhyachal express जो दो से तीन सितंबर तक कैंसिल रहेगी और train number one eight two three five three six हमारी कैंसिलेशन का रिकॉर्ड बनाने वाली भोपाल बिलासपुर एक्सप्रेस, इसे भी दो से चार सितंबर तक कैंसिल किया गया है। अब जान लीजिए उन ट्रेनों के नाम जिन्हें भोपाल आने के बाद बीना ना लाकर इटारसी जबलपुर के रास्ते संचालित किया जाएगा। इनमें train number zero two one eight five eight six Rani Kamlapati Rewa special express जो तीन सितंबर को अपने प्रारंभिक स्टेशन से इटारसी जबलपुर कटनी होकर रीवा जाएगी। दो सितंबर को अपने प्रारंभिक स्टेशन से डॉक्टर अंबेडकर नगर रीवा एक्सप्रेस अपने परिवर्तित रास्ते संत हिरदाराम नगर भोपाल इटारसी जबलपुर कटनी होकर रीवा पहुंचेगी। दो सितंबर को अपने प्रारंभिक स्टेशन से प्रस्थान करने वाली double one six four Jabalpur Somnath express परिवर्तित मार्ग जबलपुर इटारसी भोपाल होकर और तीन सितंबर को double one four six five Somnath Jabalpur express Bhopal Itarsi होकर दोनों स्टेशनों के बीच चलाई जाएगी। इसी तरह एक सितंबर और तीन सितंबर को अपने प्रारंभिक स्टेशन से प्रस्थान करने वाली गाड़ी संख्या double two nine one Indore Howrah Shipra express परिवर्तित मार्ग संत हिरदाराम नगर भोपाल इटारसी जबलपुर होकर हावड़ा की तरफ जाएगी। एक सितंबर को अपने प्रारंभिक स्टेशन से प्रस्थान करने वाली गाड़ी संख्या double two nine one two हावड़ा इंदौर Shipra express बदले हुए रास्ते से इंदौर को जाएगी। इसी तरह एक सितंबर और दो सितंबर को अपने प्रारंभिक स्टेशन से प्रस्थान करने वाली train one nine four nine zero Gorakhpur Ahmedabad express Jabalpur Katni Itarsi होकर अहमदाबाद जाएगी और दो तीन सितंबर को अपने प्रारंभिक स्टेशन से चलने वाली one nine four eight nine Ahmedabad Gorakhpur express इसी रास्ते से होकर चलेगी। अब जान लीजिए सबसे आखिरी में train number one double five six zero Ahmedabad Darbhanga express जो अपने निर्धारित मार्ग से ना चलकर भोपाल इटारसी जबलपुर कटनी होकर अहमदाबाद से दरभंगा के बीच चलाई जाएगी।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और रेलवे से जुड़ी छोटी बड़ी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।